सबसे पहले सर आपको किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, उसके बाद आपको सर्च कर लेना है udise plus करके। सबसे पहला जो आपके सामने आएगा udise plus करके, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। ओके, इसके बाद सर आपको कुछ इस तरीके से आपका इंटरफेस नज़र आएगा। आपको यहाँ से log in for all module पे क्लिक करना है। नेक्स्ट जो है सर हमें यहाँ पे teacher module लॉगिन पे क्लिक करना है। इसके बाद जो है सर आपको यहाँ पे स्कूल का यूडाइस कोड डालना है, पासवर्ड डालना है और ये कैप्चा को फिलअप कर लेना है। इसके बाद यहाँ से आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस शो होने वाला है। यहाँ पे आपको शो हो रहा है welcome to national teacher database करके, ठीक है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है teaching, non teaching, VTS, DCF to fill the data, इस पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद जो है सर आपको यहाँ पे पूरा स्टाफ का समरी रिपोर्ट दिखेगा। यहाँ पे जो है सर आपको regular teaching staff, non regular teaching staff और दोनों को जोड़ करके आप यहाँ पे टोटल आपको शो होने वाला है। ओके, और यहाँ पे आपको नॉन टीचिंग स्टाफ आपको यहाँ पे शो होने वाला है, ठीक है। यहाँ से आपको टोटल वाले पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही सर आप क्लिक करोगे आपके स्कूल में जितने भी टीचर हैं सारा का आपको यहाँ पे शो हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे हमारे स्क्रीन पे देख पा रहे हो। ओके, अभी जो है सर हमें काम करना है यहाँ पे अपडेट वाला काम करना। अपडेट क्या करना है आपको, general profile, appointment and teaching profile, training and other details को अपडेट करना है। अपडेट होने के बाद आपको कुछ इस तरीके से ग्रीन में नजर आएगा। Got it. यहाँ पे जो है आपको स्टेटस कंप्लीटेड नजर आएगा। ये कैसे होगा स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। यहाँ से हम नीचे आते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे एक टीचर है जिनका अपडेट नहीं हुआ है। आपको जो है वो रेड में शो होगा और साथ ही आपको यहाँ पे इनकम्प्लीट शो हो रहे हैं। तो आइए इसे हम स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कैसे कंप्लीट करते हैं। यहाँ पे आपको जो है तीन स्टेप में अपडेट करना है। पहला है जनरल प्रोफाइल। यहाँ पे जनरल प्रोफाइल पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद जो है सर आपको आपका डेटा पहले से यहाँ पे फिलअप रहेगा। ओके, अगर आपको इसमें कुछ भी चेंज करना हो जैसे कि मोबाइल नंबर, ईमेल या फिर और भी कुछ चेंज करना हो या फिर सब्जेक्ट चेंज करना हो तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। सारा चीज़ देखने के बाद, चेंज करने के बाद आपको अपडेट कर देना है। आपको बता दें कि मैक्सिमम चीज़ आपका सेम ही रहेगा। बाय मिस्टेक अगर आपका कुछ रॉन्ग होगा तो आप सही कर लें, अन्यथा आपको बस अपडेट पे क्लिक करना है। पहला स्टेप हो चुका है। दूसरा स्टेप में है आपका अपॉइंटमेंट एंड टीचिंग प्रोफाइल। यहाँ पे आपको देख लेना है, सब सही रहने के बाद आपको यहाँ से अपडेट पे क्लिक कर लेना है। ओके, तो ये हमारा दो अपडेट हो चुका है। आप अगर ध्यान से देखोगे सर तो आपको राइट साइड कॉर्नर यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन शो हो रहा है कि ये आपका अपडेट हो चुका है। Got it. तीसरा, यहाँ पे सर आपको ट्रेनिंग एंड अदर डिटेल को भी चेक कर लेना है। Got it. आपको बता दें कि यहाँ पे whether the teacher receive training under Nishtha करके जो लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको बताना होगा कि आपने ट्रेनिंग लिया है या फिर नहीं लिया है। तो अगर लिया हो तो येस कर देना है, नहीं तो नो करना है। ओके, ये ऑप्शन जो है आपको नया शो हो रहा है, इसलिए आपको इसमें यस या नो मार्क लगाना ही होगा। यहाँ पे सर एक और न्यू ऑप्शन ऐड हुआ है जो कि वेदर टीचर is seated और एस्टेट क्वालिफाइड। टीचर अगर सीटेड या फिर एस्टेट क्वालिफाइड है तो आपको यहाँ पे यस या नो में जवाब देना है। अगर आप यस देते हो तो आपको यहाँ पे ईयर बताना है कि कौन सा ईयर में सीटेट या फिर एस्टेट पास हुआ है। Got it. Finally जो है यहाँ पे अपडेट पे क्लिक करना है। तो आप यहाँ पे राइट साइड में देख सकते हो यह आपका अपडेट सक्सेसफुली हो चुका है। अब सर आप यहाँ पे देख सकते हो ये आपका general profile, appointment and teaching profile और ट्रेनिंग एंड अदर डिटेल्स आपका यहाँ पे कंप्लीटेड करके शो हो रहा है। Got it. काफ़ी आसान है, 90% टीचर को बस इतना ही काम करना है। अगर सर आपको टीचर को ऐड करना हो तो आपको ऐड टीचिंग स्टाफ पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद फिर से सर आपको तीन स्टेप में जाना है, यानी कि आपको तीन मॉड्यूल मिलेंगे। पहला आपको मिलेगा जनरल प्रोफाइल, आपको यहाँ पे जो है पूरा सही सही डेटा को आपको फिलअप कर लेना है। इसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट करना है। आपके सामने दूसरा मॉड्यूल खुलेगा और फिर तीसरा मॉड्यूल खुलेगा। इस तरीके से आपको सारा को फिलअप कर लेना है। दूसरा मॉड्यूल खुलेगा अपॉइंटमेंट एंड टीचिंग प्रोफाइल, उसको आपको फिलअप कर लेना है। तीसरा मॉड्यूल खुलेगा जिसमें आपको ट्रेनिंग का सारा डिटेल को फिलअप करना है और अपडेट करना है। इस तरीके से आप जो है एक फ्रेश टीचिंग स्टाफ को ऐड कर सकते हो। अब नेक्स्ट कहानी समझते हैं इंपोर्ट स्टाफ का। इंपोर्ट स्टाफ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से स्टाफ का जो है नेशनल कोड डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और यहाँ पे गो पे क्लिक करना है। अगर सर आपके पास नेशनल कोड ना हो तो आपको यहाँ पे गेट नेशनल कोड पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आधार डालें, डेट ऑफ बर्थ डालें तो आपको जो है नेशनल कोड मिल जाएगा। इसके बाद आप आगे का स्टेप फिल कर सकते हैं। ओके, इसके बाद सर अगर कोई ऐसा टीचर है जो कि स्कूल को लेफ्ट कर गया है या फिर उनका डेथ हो गया है या फिर उनका ट्रांसफ़र हो गया है तो यहाँ से लेफ्ट स्कूल पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सारा डिटेल आपको शो होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे जो है को स्टाफ को ड्रॉप बॉक्स में डालना है। इसके लिए आपको यहाँ पे रीजन को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे रिमार्क्स देना है और यहाँ पे आपको लेफ्ट स्कूल पे क्लिक कर लेना है। तो इस तरीके से आप टीचर को अपने स्कूल से लेफ्ट कर सकते हो। ओके, ये सारा प्रक्रिया फॉलो करने के बाद चाहे वो अपडेट करना हो या फिर टीचिंग स्टाफ को ऐड करना हो, इंपोर्ट करना हो या फिर ध्यान से जो है आपको click here to mark complete पे क्लिक करना है, तभी जाके आपका स्कूल का ओवरऑल डाटा जो है यहाँ पे कंप्लीट शो होगा। ओके।
इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मस्त रहें और व्यस्त रहें।